नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 28 इयर्स है। ये स्पोर्ट्स पर्सन है। इन्होंने नेशनल लेवल पर फुटबॉल खेला हुआ और अच्छे खासे साल खेला हुआ है। अब इनको दो वस्तुओं का अफसोस है कि मैं इतना टैलेंटेड होते हुए भी, परिवार भी खाते पीते होते हुए भी मैं अपने उस चरम तक क्यों नहीं पहुंचा। सेकंड अफसोस है इनकी पढ़ाई का, और इनको हमेशा कहीं ना कहीं पीछे ही रहना पड़ा है, ये भी अफसोस है। सारी चीज़ें इनके हाथ में दिख रही है, मैं एक एक करके सारी वस्तुओं को सामने रखूंगा। दूसरा, ये गवर्नमेंट जॉब चाह रहे, क्योंकि इनकी पढ़ाई कंप्लीट हो नहीं पाई है, ग्रेजुएशन पूरा नहीं हो पाया, तो ये स्पोर्ट्स के सर्टिफिकेट इनके पास भरपूर है, तो ये गवर्नमेंट जॉब की फिराक में है। प्राइवेट जॉब में जिस तरह का सर्टिफिकेशन चाहिए वो इनके पास नहीं है, यानी डिग्री का, तो ये प्राइवेट जॉब में जा नहीं सकते। वर्तमान में ये इनको ये भी अफसोस है कि इनके साथ में जो मित्र थे वो सारी डिग्रियां लेकर कहीं ना कहीं सेटल हो गए, और ये इनके पास डिग्री ना होने के कारण, कोई जॉब ना होने के कारण ये गिल्टी फील कर रहे, पर उनसे ये ज़्यादा कमा रहे, ये शेयर मार्केट से पैसा कमा रहे। अगला इनके मित्र कोई पंद्रह हज़ार की जॉब कर रहा है, कोई बीस हज़ार की जॉब कर रहा है, ये उससे ज़्यादा पैसा कमा रहे, पर जो समाज में, इनके समाज में जो स्टेटस बना होगा उसमें ये पूरे नहीं उतर रहे। एक तो इनको स्पोर्ट्स में भी चरम पर जाने नहीं मिला, तो वो भी कारण ढूंढेंगे। सारा कुछ इस हाथ में दिख रहा है, और जो अगर मेरे वीडियो शुरुआत से देखते आ रहा है उसको ये जो मैं पॉइंट बताऊंगा वो समझ में आएगा। अब इस हाथ को दूसरा, मेरे हिसाब से ये विदेश सेटलमेंट का हाथ है, गवर्नमेंट जॉब का हाथ नहीं है। मैं एक एक करके सारी वस्तुओं को सामने रखूंगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी सीधी रेखा या धनुषाकार रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। चाहे फिजिकल एक्टिविटी वाला जितना भी काम हो, चाहे स्पोर्ट्स का हो, चाहे मिलिट्री हो, उनके अंदर या पुलिस डिपार्टमेंट, सारे चौड़े पाम होते, मेहनती होते हैं ऐसे लोग, भरपूर मेहनती होते हैं। हाँ, इनमें माइनस पॉइंट होता है, दो दिन अगर पैसा न दिखे तो ये लोग बेचैन हो जाते हैं, इनको लगता है पूरा जीवन खलास हो गया। चंद्र पर्वत यहाँ से कट मार रहा है, तो ऐसे लोग बातें करने के शौकीन ज़्यादा होते हैं। दस वाक्य बोलेंगे, छह काम के नहीं होते, चार ही काम के होते हैं।
फर्स्ट फेलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता है। सेकंड फेलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहे। और थोड़ा मांसल तो है ही है, तो अपने हितों की रक्षा करने वाले व्यक्ति होंगे। ये उंगली जब बैंड होती है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। और ये देखिए, ये जुपिटर की उंगली बड़ी है, ये ईगो प्रश्न भी क्रिएट करती है। ईगो, छोटी छोटी बातों में ईगो हट हो जाना, इसे आप रोग समझिए। जब भी इस तरह का प्रश्न आए उसे दूर रहने की कोशिश करिए। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज के ऊपर तक पहुंच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में ऐसे लोग एक्सपर्ट होते हैं। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। बुध पर्वत पर खड़ी लाइन है, इस तरह की लाइन, और बुध पर्वत अच्छा हो तो व्यक्ति को सुंदरता भी मिलती है, प्लस यहाँ पे एपेक्स साइन भी है, तो बिजनेस के गुण इनमें भरपूर है। मैं तो कहता हूँ ये जॉब करना ही क्यों चाह रहे, इनके पास तो भरपूर शुभ साइन वाला हाथ है। एनालिसिस देखने के बाद ये अपना दिमाग चेंज कर देंगे, ये गारंटी। दो चार भाषाओं के जानकार भी होते हैं, वाणी एकदम मीठी होती है, मधुर, शहद डाली हुई, और सुंदरता भी भरपूर रहती है। अब यहाँ पर देखें तो स्क्वायर साइन है, तो मल्टी सिटी का काम भी भविष्य में जीवन में होगा इनके जीवन में। अब ये क्रॉस भी बन रहा है यहाँ, ये पिता के साथ मतभेद देता है, या पिता का साया छोटी उम्र में जाता है, या पिता से दूर रहना पड़ता है। तीन में से कोई ना कोई एक माइनस पॉइंट देता है, और इस क्रॉस के कारण बार बार जीवन में बाधाएं आती है। थोड़े से आगे बढ़े तो कोई ना कोई टांग खींचने वाला मिलेगा, या हालात ऐसे पैदा हो जाते हैं कि हमें पीछे आना पड़ता है। मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। अब इनकी साइनों को देखते हैं। एक छोटी साइन तो यहाँ ही दिख रही है इस जगह पर। अब यहाँ पर बहुत सारी साइनें हैं इनके हाथ में। एक देखिए यहाँ ही, एक यहाँ पर भी है, दो।
एक यहाँ पर है, तीन, एक यहाँ पर है, चार, एक यहाँ पर है, पाँच, एक यहाँ पर भी है, छः, और ये तो काफ़ी सुंदर है, एक यहाँ पर भी है, सात। इतनी सारी साइनें इनके हाथ में, तो पैसा तो ये कमाएंगे, उसमें कोई किंतु परंतु नहीं, अभी भी कमा रहे। अब ये स्क्वायर साइनों को थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा, ये स्क्वायर है कि नहीं। ये अगर स्क्वायर होगा तो हंड्रेड परसेंट मल्टी सिटी का काम हो सकता है, इंटरनेशनल लेवल का भी काम। मैंने इनको पूछा भी कि क्या कभी इंटरनेशनल लेवल पर खेले हो, तो इन्होंने ना बोला। एक यहाँ पर भी स्क्वायर साइन होने का आभास है। ये दोनों इनसे मैं कंफर्म कर लूँगा ये है कि नहीं। और पैसा अभी भी कमा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि, पर इनको वो जो स्टेटस समाज के अंदर एक परमानेंट जॉब है या इस तरह का जो वो नहीं मिल रहा, उसका इनको अफसोस है। और उसका भी कारण क्या है वो भी मैं बताऊंगा। यहाँ पर देखिए इनकी सारी फेट लाइन सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। दूसरा यहाँ पर ट्रायंगल भी है। ऐसे लोग या तो कवि होते या विदेश से धन प्राप्त करते। और जीवन रेखा भी देखिए पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है। मुझे इनके हाथ में मेरे ज्ञान के अनुसार फॉरेन सेटलमेंट ही लग रहा और एंड तक धन रेखा है, मैं धन रेखा पर आऊँगा तब इसको विस्तार से बताऊंगा। ये जब लाइन रहती है तो चार बेनिफिट दिलाती है। पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, और जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का करेंगे। तो किसी को चारों लाभ प्राप्त होते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाभ प्राप्त होता है। और कंटिन्यू फेट लाइन है तो बुढ़ापे तक इनकम आती रहेगी, इनकम का कोई मेजर प्रॉब्लम हाथ में नहीं है। जुपिटर माउंट अच्छा नहीं है, ये पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं देने वाला जुपिटर माउंट है। मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। कंटिन्यू चलने वाली लाइन है, ये इनको टिका के रखेगी, कभी खराब समय भी आया तो, और कंटिन्यू प्रोग्रेस देती है। मल्टीपल इनकम की लाइन है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन। व्यक्ति को palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। मल्टीपल इनकम, सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारी वस्तुएं देती है। मंगल देखिए, स्पोर्ट्स पर्सन का मंगल ऑलवेज अच्छा होता है। अब ये नेशनल लेवल से ज़्यादा क्यों नहीं जा पाए, बहुत सारी मंगल पर रेखा है, इस वजह से ये जा नहीं पाए। एकदम साफ मंगल होता है, वो व्यक्ति और अपर लेवल पर जाता है। तो ऐसे लोगों की एक आपने देखा होगा, एक मैदान की तरह मंगल होता है और बड़ा क्षेत्र घेरा होता है, वैसे लोग स्पोर्ट्स के अंदर अच्छी लेवल पर पहुंचते हैं, या स्पोर्ट्स के कोई ना कोई एक स्पोर्ट्स के अच्छे जानकार होते हैं, इस तरह के मंगल वाले। और ये कई वीडियो में बता चुका हूँ, और ज़्यादातर जितने लोगों को मैंने बताया वीडियो के बाद हर एक ने एक्सेप्ट एक्सेप्ट किया। मैं क्रिकेट खेलता था पर माता पिता ने ना बोला तो मैं आगे नहीं बढ़ पाया। कोई क्या, किसी ने कहा मैं बैडमिंटन खेलता था। ये एनालिसिस होने के बाद बताते हैं, क्योंकि मेरे पास आते हैं जनरली चालीस साल वाले, पैंतीस साल वाले, इस तरह के लोग भी आते हैं जिनके इस तरह के मंगल होते हैं और वो एक्सेप्ट भी करते हैं। बाहरी मंगल अच्छा है, जब भी किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र के इस ट्रायंगल का मैं बता चुका हूँ। जीवन रेखा ऐसे लोगों को अपने जन्मस्थल से दूर जाते तो ही ज़्यादा प्रोग्रेस करते, ये भी देखा गया है, और चले ही जाते, ये भी देखा गया है। ये यात्रा रेखा, ये इनको यात्रा ज़्यादा करवाएगी। और चंद्र पर्वत व्यवस्थित है तो विदेश से संबंध आएगा, पानी अच्छा लगेगा, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगेगी, निर्णय शक्ति अच्छी होगी, अच्छे परचेसर होंगे, ये ये सारा एडवांटेज इनको मिलेगा। और मनी ट्रायंगल भी है तो बुढ़ापे तक अच्छा खासा जमा कर लेंगे, जो जनरली फिश साइन वालों को न भी हो तो चलता है। अब ये ट्रायंगल बनने के अंदर एक क्रॉस भी बन रहा है, ये व्यक्ति को नेगेटिव फीलिंग देता है, हमेशा डर लगता है जीवन के प्रति, आज मैं जहाँ पर उससे नीचे गिर गया तो इस तरह की फीलिंग आती है।
शुक्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, तो लग्जरियस लाइफ का शौक होता है और उसे पूरा भी करेंगे। अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारा लक्षण। और शुक्र पर्वत में कोई कमी नहीं है, एकदम व्यवस्थित शुक्र पर्वत है। और यहाँ पर इनके स्क्वायर साइन भी है जो इन्होंने मुझे क्लोजअप भेजा था। तो व्यक्ति बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदता है और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। अब इनकी हृदय रेखा को देखते हैं। हृदय रेखा इनकी शनि पर्वत से शुरू हो रही है। तो ऐसे लोगों में तीन ही गुण पाए जाते हैं। सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना, कामुक भावना, और तीसरी चीज फिजिकल बनना, यानी कभी-कभी हाथ पैर उठाना। ये लक्षण इनमें पाए जाते हैं। माइंड लाइन देखे तो यहाँ से शुरुआत हो रही है, तो गैप है, तो कहीं ना कहीं जिद्दी स्वभाव होता है, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद नहीं आता, अपने मन के मर्जी के मालिक होते हैं। पर जब परिवार को ज़रूरत पड़ती है तो सबसे पहले ये लोग खड़े रहते हैं। और माइंड लाइन पर भी देखिए, ये चलते चलते सीधी नीचे की तरफ जा रही है। तो ऐसे बहुत ज़्यादा तो नहीं जा रही है, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ी धार्मिकता आती जाएगी, थोड़े से सपने बढ़ेंगे और इमेजिनेशन पावर पावरफुल होता है इनका। अब इनका जो मेन चीज एजु एडुकेशन, ये क्यों नहीं ले पाए? मैंने कई बार आप लोगों को वीडियो में बताया कि एजुकेशन के लिए यहाँ पर कहीं ना कहीं ट्रायंगल होते हैं, तो व्यक्ति हायर लेवल का एजुकेशन पाता है। कई वीडियो में बताया। तो इनके यहाँ पर ऐसा कोई चिन्ह दिख ही नहीं रहा है। सेकंड, इनको हमेशा तकलीफें क्यों आई, उसका कारण देखिए। ये जीवन रेखा, ये लाइन ऐसे चली और ऊपर की तरफ गई और यहाँ से दूसरी शाखा निकली और ये इस तरह से गई। ये एक तरह का बंधन क्रिएट कर रहा है। ये फिश साइन नहीं है, इसको यहाँ पर पूछ नहीं है, तो बंधन क्रिएट करता है। ऐसे लोगों को ऑलवेज ऐसा लगता है जैसे किसी ने लगाम बांध के रखी है, जकड़ के रखा है। शुक्र की बारीक राय ने अलग जकड़ देती है और ये अलग जकड़न देती है।
तो ये कारण था। ये लगभग इकतीस बत्तीस तक आपके अंदर चल रहा है। अब ये यहाँ पर पूरा हो रहा है या यहाँ पर पूरा हो रहा है पता नहीं चलता। ये तीस से लेकर बत्तीस के पीरियड में ये आपका बंधन जीवन रेखा का पूरा हो रहा है। और कई अगर मेरे सालों से वीडियो देख रहे हैं तो इस तरह की चीज़ें कई बार मैं बता चुका हूँ। व्यक्ति को ऐसा लगता है जैसे बांध के रखा है। तो ये कारण है कि आप डिजायर जो ग्रोथ चाह रहे थे किसी भी फील्ड में, वो आपको नहीं मिली। और ये तीस से लेकर बत्तीस तक में पूरी हो रही है। अब जजमेंट इसके लिए नहीं लगा पाते कि यहाँ पर ये पूरी हो रही है कि यहाँ पर पूरी हो रही है। अगर यहाँ पर पूरी होगी तो ये बत्तीस के आसपास है और यहाँ पर पूरी होती होगी तो तीस के आसपास है। अब यहाँ पर देखिए ये लाइन अलग से निकली, ये इलू इलू करवाया होगा इनको जीवन में बीस के आसपास। एक और लाइन है चौबीस के आसपास, या तो ये राहु रेखा का काम किया होगा या इस पल में भी इस जगह पर भी इलू इलू हुआ होगा, जो रिलेशन कहते हैं आज की भाषा में, और हमारे ज़माने में इलू इलू कहते थे। फिर ये लाइन इनकी शादी कराएगी। ये उनतीस या तीस के आसपास, उनतीस या तीस के आसपास देखिए ये शादी का खर्चा, ये इस पीरियड में इनकी उनतीस या तीस के आसपास इनकी शादी होगी या साढ़े उनतीस में होगी, साढ़े उनतीस या तीस में ये शादी इनके जीवन में सहनाई बजेगी, ये लाइन शादी कराएगी। उसके बाद थर्टी फोर के आसपास एक राहु रेखा है, थर्टी सेवन में एक राहु रेखा है, एक फोर्टी टू में राहु रेखा प्लस ऑफशूट है, एक फोर्टी फोर में राहु रेखा है, फोर्टी एट में ऑफशूट है, फिफ्टी वन में नियर एंड डियरर की डेथ है, फिफ्टी एट और सिक्सटी में राहु रेखा है, और इस पीरियड में भी कोई ना कोई नियर एंड डियरर की डेथ है। तो ये और जीवन रेखा पूरी चलकर इस तरह से चंद्र की ओर जा रही है। अब इनकी धन रेखा के कट को देखने की कोशिश करते हैं। ये लगभग शादी का खर्चा ही शो कर रही है, पारिवारिक खर्चा होता है व्यक्ति का इस पीरियड में। एक कट लगेगा इनको इकतीस के आसपास, ये इन्वेस्टमेंट होगा जीवन में थर्टी नाइन के आसपास। एक कट इसको इनको इस फेट लाइन पर फोर्टी वन के आसपास होगा, एक कट थर्टी एट के आसपास होगा, ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है फोर्टी नाइन के आसपास। अब इनकी धन रेखा को देखते हैं।
धन रेखा को देखें तो देखिए इस जगह से ये अलग से धन रेखा निकली और ये पूरी सूर्य पर्वत की ओर जा रही है, और दूसरी भी धन रेखा है सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। ये लगभग इस पीरियड के आसपास हो ना हो ये विदेश चले जाएंगे। ये एज होगी थर्टी वन के आसपास, या किसी और के प्रोडक्ट को सेल करना या किसी को सर्विस देना। जैसे अभी स्पोर्ट्स पर्सन है तो कोचिंग देना, पर इनके हाथ में यहाँ पर ट्रायंगल भी है तो विदेश से, और जीवन रेखा भी चंद्र पर्वत पर जा रही है तो विदेश से धन प्राप्ति के योग ज़्यादा दिख रहे हैं। और धन रेखा थर्टी सिक्स तक ये काफ़ी मजबूत है इस जगह पर, और ये पीरियड में मैं एकदम कमज़ोर तो नहीं बोलूँगा, पर यहाँ पर यहाँ पर इनको ज़्यादा ग्रोथ मिलेगी। अप टू थर्टी वन से लेकर थर्टी सिक्स तक काफ़ी अच्छा पैसा कमाएंगे। इसके बाद अप टू फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव तक थोड़ी सी थर्टी फोर्टी परसेंट ग्रोथ कम होगी, फिर वापस इनको ग्रोथ मिलनी चालू हो जाएगी। और ये जो धन रेखा है ये यहाँ से मजबूत होकर आगे बढ़ रही है। ये कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट के द्वारा ग्रोथ मिलना शो करती है। चालीस के बाद मजबूत हो रही है और बहुत सारे जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी कई माध्यमों से पैसा इनके पास आते रहेगा। केवल थोड़ा सा समय जो खराब जाएगा इनका, वो अगर देखे तो चार साल का कम ग्रोथ, खराब तो नहीं बोलूँगा, कम ग्रोथ रहेगी। बाकी ऐसा बहुत बड़ा माइनस पॉइंट नहीं है। जब राहु रेखा आएगी उस समय कोई ना कोई तकलीफ आएगी, बाकी ऐसा कोई माइनस पॉइंट इस हाथ में नहीं है। ये देखिए, ये शादी की लाइन पूरी ज्वाइंट हो रही है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।